हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को Basic Siksha के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। मैं आप सभी के एग्रीकल्चर मेंटर। आज के लेक्चर में बच्चों हम लोग एग्रोनॉमी का जो है सत्रहवां लेक्चर हम लोग आज डिस्कस डिस्कस करने वाले हैं बच्चों, ठीक है। तो आज के जो लेक्चर होगा बच्चों उसमें हम लोग एग्रोनॉमी का एक अदर एक ऑयल सीड क्रॉप यानी कि तिलहन फसल के बारे में बातें करने वाले हैं, जो कि आपका क्या है, सोयाबीन, ठीक है। और सभी को मेरी आवाज आ रही है, एक बार आप लोग जो है कमेंट करके बता दीजिए, ठीक है। चलिए, हाँ गुड इवनिंग बच्चों, good evening everyone. Shweta Vishwas, Prince Kushwaha, Drishti Kumari नमस्ते। हाँ कैप्टन भाई, जय जवान जय किसान, जय जवान बच्चों, ठीक है। हेलो फ्रेंड्स, तो सभी लोग जो है जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए बच्चों, ताकि आज की जो सेशन है उसमें वन शॉट में जो हम लोग सारी सोयाबीन के बारे में सारा चीजें, उसकी इंट्रोडक्टरी पार्ट से लेकर उसकी डिजीज और पेस्ट तक की सारी चीजें जो हम लोग कवर करने वाले हैं आज के लेक्चर में, ठीक है। तो सभी लोग जो है जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए ताकि आज की क्लास सेशन से जो है, और जिसको एक चीज और करो बच्चों, जितने भी आपके एग्रीकल्चर से तैयारी कर रहे हैं फ्रेंड्स, उन सभी को जो है शेयर जरूर कर दो अपने व्हाट्सएप स्टेटस के थ्रू हो या उन्हें मैसेज करके जरूर से इन्फॉर्म कर दीजिए, ताकि जो बच्चे टाइम से जुड़ जाए लाइव सेशंस में, ठीक है, और अपनी डाउट्स को जो है लाइव क्लासेस के दौरान ही क्लियर करते जाए बच्चों, ठीक है। चलिए उसके बाद आप आगे बात करते हैं बच्चों। हम्म। चलिए, और मैक्सिमम बच्चे और भी जुड़ रहे हैं, ठीक है, तो जल्दी से जल्दी। अब ठीक है, आवाज आ रही है मेरी सभी को? चलिए अब जो हम लोग स्टार्ट करते हैं बच्चों। एक बार अगर आप लोगों को आवाज नहीं आ रही है तो जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, ठीक है। आप लोगों को मेरी आवाज क्लियर आ रही है? एक मिनट रुक जाइए, थोड़ी देर में क्लासेस जो हम लोग शुरू करने वाले हैं। एक मिनट, थोड़ा सा टेक्निकल कुछ इशू के कारण से जो है एक मिनट में हम लोग क्लासेस शुरू करेंगे, ठीक है।
चलिए बच्चों, तो अब जो है आप सभी को जो है मेरी आवाज़ I hope आ रही होगी, ठीक है बच्चों। तो अब जो आज की सेशन जो है बच्चों, अब आज की सेशन शुरू करते हैं बच्चों। तो सोयाबीन से रिलेटेड जो है सबसे पहले हम लोग इंट्रोडक्शन से शुरुआत करेंगे बच्चों, ठीक है, कि सोयाबीन का वनस्पतिक नाम क्या होता है। जैसे कि हमने सारी सब्जेक्ट, सारे क्रॉप करते समय हमने आपको इंट्रोडक्टरी पार्ट कहाँ से शुरू किया है, उसके वनस्पतिक नाम से। तो अगर बात करें सोयाबीन की बच्चों, तो यहाँ आप सभी को डायग्राम्स भी लगा दिए गए हैं कि किस तरह का आपका जो है प्लांट दिखता है और किस तरह से आपको सोयाबीन को आइडेंटिफाई करना है बच्चों, ठीक है। तो सभी लोग जो है मैक्सिमम से मैक्सिमम बच्चों को शेयर कर दो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है लाइव क्लासेस के दौरान जुड़ना है। बस आपको करना क्या है, इस वीडियो को जो है, इसके लिंक को जो है शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के बीच जो भी एग्रीकल्चर से तैयारी कर रहे हो, ताकि जो हमारी Basic Siksha की जो फ्री एजुकेशन का जो मुहिम है उससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है लाभान्वित हो सके, ठीक है। तो चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। सोयाबीन का ग्लाइसिन मैक्स होता है बच्चों इसका वनस्पतिक नाम, ठीक। उसके बाद इसमें जो गुणसूत्र संख्या होती है बच्चों, ये हमारा क्या होता है, दो गुणित होता है, और इसमें गुणसूत्र संख्या कितनी होती है, two N is equal to forty होता है। तो ये दोनों ही पॉइंट्स को आपको ध्यान देना होगा बच्चों, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें सोयाबीन से रिलेटेड और भी चीजें अगर देखा जाए तो इसकी उत्पत्ति स्थान से अगर रिलेटेड मैं बात करूंगा तो इसका उत्पत्ति स्थान बच्चों चाइना होता है, यानी कि चीन इसकी उत्पत्ति स्थान है, ठीक है। तो उत्पत्ति स्थान से रिलेटेड अगर कभी भी आपको क्वेश्चन पूछा जाए तो उत्पत्ति स्थान इसका क्या हो जाएगा बच्चा, इसका उत्पत्ति स्थान जो है वो हो जाएगा चीन, यानी कि चाइना इसकी क्या है बच्चों, उत्पत्ति स्थान है, ठीक है। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इसकी कुल, यानी कि ये किस कुल का पौधा है, ठीक है। तो इसका जो कुल होगा बच्चों वो क्या हो जाएगा, लेगुमिनेसी या फिर फैबेसी, यानी कि ये भी क्या है बच्चों, एक तरह का दलहन फसल का ही कुल में आता है, ठीक है। और अगर हम आगे भी बातें करेंगे, जैसे एक बार BHU एंट्रेंस में पूछा गया सवाल है, ठीक है, कि कौन सी फसल ऐसी है जो हमारा तेलहन और दलहन दोनों के रूप में यूज हो सकती है, तो वो फसल हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, सोयाबीन हमारा आंसर होगा, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस में, ठीक है। तो सभी लोग जो है इस चीज़ को भी ध्यान दे दो बच्चों, ताकि आप लोग इस तरह के जो क्वेश्चन आते हैं दो क्रॉप को मिक्स करके या फिर एनालिटिकल जो क्वेश्चन होते हैं उन सभी को जो है आप लोग समझ सकते हो कि किस तरह से करना है। उसके बाद बच्चों इसकी पुष्पक्रम की बात अगर करें, ठीक है, तो इसका पुष्पक्रम को जो हम लोग रेसीम कहते हैं, ठीक है, तो इसके पुष्पक्रम के नाम को जो है रेसीम कहा जाता है। और इसमें जो फल लगते हैं, अब चूंकि ये हमारा दलहन फसलों में है तो इसके फल को क्या कहोगे बच्चों, पॉड कहते हैं, ठीक है। तो इसके फल को जो है पॉड कहा जाता है, क्योंकि ये हमारा कौन सी कुल का पौधा है, ये हमारा जो है लेगुमिनेसी या फिर फैबेसी कुल का पौधा है। तो जितने भी हमारे लेगुमिनेसी या फिर फैबेसी कुल का, कल मैंने ग्राउंड नट में भी आप सभी को बताया था कि ग्राउंड नट मूंगफली में भी क्या था, उसके फल के जो प्रकार थे बच्चों उसको हम लोग क्या कह रहे थे, पॉड्स ही कह रहे थे, ठीक है। तो फुल फल के प्रकार को पॉड्स कह रहे थे, यहाँ पर भी पुष्पक्रम इन रेसीम है, ठीक है। तो इस तरह से चीजों को जो है आप लोग समझते रहिए, ठीक। नेक्स्ट जो आप सभी को यहाँ पे डायग्राम्स में जो है आपका किस तरह से दिखता है, तो इसकी मॉर्फोलॉजी भी यहाँ पे बता दी गई, किस तरह से आपके पौधे होते हैं और अनाज किस तरह से आपको पहचानना है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं बच्चों अगला, कि अगर हम बात करें मेजर वेजिटेबल प्रोटीन या फिर मुख्य रूप से, अगर मैंने कल भी एक चीज रिपीट किया था आप सभी के सामने कि अगर भारत का मुख्य तेलहन फसल के रूप में अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि major oilseed crop in India, तो इंडिया में मेजर ऑयल सीड क्रॉप क्या था हमारा, ग्राउंडनट यानी कि मूंगफली थी। लेकिन बच्चों अगर बात किया जाए विश्व में मेजर ऑयल सीड क्रॉप यानी कि विश्व का तेलहन फसल कौन सी है, तो वो हमारा क्या हो जाएगा बच्चा, सोयाबीन हो जाएगा। अब देखो सोयाबीन प्रोवाइड्स 60% of the vegetable protein and 30% of the oil in world. यानी कि विश्व में सोयाबीन क्या करता है बच्चों, विश्व में 60% जो है वेजिटेबल प्रोटीन प्रोवाइड करता है, ठीक है। और उसके बाद जो है बच्चों ऑयल में अगर बात करोगे तो 30% ऑयल यानी कि तेल प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो विश्व में जो है इसकी योगदान इतनी बड़ी है कि इसलिए इसका विश्व का मुख्य तेलहन फसल जो है इसी को कहते हैं बच्चों, ठीक है। तो विश्व का अगर मुख्य तेलहन फसल अगर पूछा जाए बच्चा तो क्या हो जाएगा आंसर, आप सभी को पता है, इसका आंसर हो जाएगा सोयाबीन। लेकिन अगर भारत का मुख्य तेलहन फसल पूछा जाए तो, तो उसका आंसर हो जाएगा ग्राउंडनट। कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है, बार बार इसलिए रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि आप लोग जो है इस तरह के क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा तो कंफ्यूज मत होना, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें कितने परसेंट प्रोटीन पाया जाता है। देखो बयालीस परसेंट जो इसमें क्या होता है बच्चा, प्रोटीन होता है, ठीक है, बयालीस परसेंट प्रोटीन होता है। उसमें भी कौन सी प्रोटीन इसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, तो लाइसिन जो होता है इसमें प्रचुर मात्रा में होती है, लाइसिन प्रचुर मात्रा में होती है, ठीक है, मात्रा में होता है लाइसिन। उसके बाद इसमें अगर तेल की मात्रा पूछोगे, चूंकि मैंने आपको बताया है कि ये विश्व में जो है मुख्य तेलहन फसल, तो इसमें तेल की मात्रा बच्चों कितना होता है, बीस प्रतिशत तेल की मात्रा होती है। कितना प्रतिशत होता है बच्चों, बीस प्रतिशत जो है इसमें तेल पाया जाता है। तो अगर कोई क्वेश्चन पूछा जाए ग्राउंडनट और मूंगफली में, तो मूंगफली और सोयाबीन में, तो इसमें एग्जैक्ट उल्टा होता है बच्चा। उसमें हमारा चालीस से पैंतालीस परसेंट के बीच में ऑयल था और बीस छब्बीस परसेंट के आसपास आपका क्या था, प्रोटीन था। लेकिन इसमें क्या होता है, उल्टा होता है। इसमें चालीस बयालीस परसेंट के आसपास यहाँ पे प्रोटीन होती है और बीस परसेंट जो है आपका क्या होता है यहाँ पे ऑयल होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो है बच्चों ध्यान, ध्यान देना है, दोनों में उल्टा होता है केस, ठीक है। उसके बाद बच्चों इसको हम लोग वंडर क्रॉप यानी कि चमत्कारी फसल और येलो जोएल पीली मोती भी कहा जाता है बच्चों, ठीक है। इसको जो है पीली मोती भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये इसको हम लोग पीली मोती भी कहते हैं और इसको वंडर क्रॉप भी कहा जाता है। तो कभी कभी बार क्वेश्चन पूछा गया है कि soybean is also known as, soybean को क्या कहते हैं, ए वंडर क्रॉप, बी पीली मोती यानी कि येलो जोएल और C both A and B. तो हम लोग क्या लगाएंगे बच्चों, बोथ ए एंड बी। तो इस तरह से इसके उपनाम कह लो या फिर इसे और क्या क्या कहा जा सकता है, तो इस तरह के क्वेश्चंस में आपको ध्यान देना है। इसे वंडर क्रॉप या फिर येलो जोएल भी कहा जाता है बच्चों, ठीक है। उसके बाद बच्चों हम लोग आगे बात करेंगे, इसे सी थ्री और शॉर्ट डे प्लांट कहा जाता है, ठीक है। सी थ्री और ये हमारा क्या है, लघु दिवसीय पौधा है। कैसा है बच्चों, ये लघु दिवसीय पौधा है। अब एक चीज मैं बता दूं आप सभी को, ये लघु दिवसीय पौधा क्यों है, क्योंकि ये हमारा कौन से सीजन में उगाया जाता है बच्चा, खरीफ सीजन का क्रॉप है, ठीक है। अब जितने भी हमारा खरीफ सीजन के क्रॉप होते हैं, ये मैंने पहले भी आपको ट्रिक बताया है, जो भी खरीफ सीजन के हो वो शॉर्ट डे होंगे यानी कि लघु दिवसीय पौधे होंगे, और जितने भी हमारे रबी सीजन के फसल होंगे वो हमारे क्या होंगे, लॉन्ग डे प्लांट होंगे। क्योंकि मौसमों के आधार पर फसलों को तीन अलग अलग समूहों में क्या किया गया है बच्चा, वर्गीकरण किया गया है। तो इस तरह से आप जो है चीजों को समझ सकते हो, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं अब सोयाबीन से रिलेटेड। अगर कोई भी अगर आप लोगों को डाउट्स रहा करे बच्चों तो आप लोग जो है क्लियरली जो है इस क्लास के दौरान जो है आप लोग क्लियर कर सकते हो, ठीक है। हम्म हाँ, BHU होगा या CUET होगा बच्चों, देखो मोस्ट प्रोबेबली अभी तक जो चांसेस बन रहे हैं वो CUET के लिए चांसेस बन रहा है, ठीक है। तो आप लोग कुछ भी हो जाए, BHU हो या CUET हो, आपके सिलेबस में जो एग्रीकल्चर से जो सवाल आएंगे वो इन्हीं सिलेबस पे बेस्ड आएंगे, ठीक है। तो इसलिए घबराना नहीं है इस तरह के चीज़ों में। हाँ चलिए, पीडीएफ जो आप सभी को जो है अवेलेबल हो जाता है बच्चों, टेलीग्राम जो हम लोगों की ग्रुप, हम लोग की जो Basic Siksha BHU के नाम से जो टेलीग्राम चैनल है, वहाँ से आपको सारी पीडीएफ फाइल्स अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। बस आपको करना क्या है, आपको नीचे जो है लिंक दिया हुआ है उसमें बस जुड़ जाना है बच्चों, ठीक है। तो सारे पीडीएफ जो आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल कर दिए जाएंगे, ठीक है। हम्म, प्रणाम साहिल बंसल, चलिए सभी लोग CUET होगा या BHU होगा, इसमें जो आप लोगों को अपने प्रिपरेशन को हैम्पर नहीं करना है बच्चों, ठीक है। कोई भी एग्जाम्स हो, एग्रीकल्चर के सिलेबस यही होने वाले हैं, कुछ और नया बदलने वाला नहीं है, ठीक है। तो जो भी आप पढ़ रहे हो उसको अपने निरंतर रूप से तैयारी करते रहो, डिस्टर्ब मत हो कि ये एग्जाम होगा या वो एग्जाम होगा। एग्जाम कुछ भी होगा, सवाल वहीं से आएंगे जो सिलेबस में दिया है, ठीक है। तो इसलिए एग्जाम के पीछे मत भागो और अपनी तैयारी जो है अच्छे तरीके से करते रहो, ठीक है। हम्म, चलिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं वर्ल्ड का first rank oil seed crop in world, ठीक है। तो विश्व का पहली, विश्व का मुख्य तेलहन फसल है ये। क्या है बच्चों? विश्व का मुख्य तेलहन फसल है ये, ठीक है। तो विश्व का मुख्य तेलहन फसल कौन सी है? ये हमारा विश्व का जो है बच्चों ये मुख्य तेलहन फसल है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान दे दीजिए, विश्व का मुख्य तेलहन फसल बार बार रिपीट कर रहा हूं, सोयाबीन, और इंडिया का मुख्य तेलहन फसल मूंगफली। उसके बाद अगर बात करें soybean world's largest oil seed crop तो है ही, और कितना, तो छप्पन परसेंट ऑफ the oil का जो है विश्व में, विश्व का लगभग छप्पन प्रतिशत, विश्व छप्पन प्रतिशत तेल उत्पादन सोयाबीन से होता है। तो इससे भी आप समझ सकते हो कि छप्पन परसेंट होता है, तो इसलिए ये विश्व का मुख्य तेलहन फसल है। इसके जो फल के प्रकार होते हैं बच्चों, फल के प्रकार को क्या कहते हो? पॉड कहा जाता है, क्योंकि ये दलहन फसल का है। इसके पुष्पक्रम को रेसिम कहते हैं। ये चीजें जो है आपको बता दिया था मैंने। चलिए आगे बात करते हैं अब नेक्स्ट जो आप सभी को बताया कि सोयाबीन किस तरह का पौधा है बच्चों, तो ये हमारा स्वपरागित पौधा है, ठीक है। स्वपरागित पौधा है, यानी कि इसमें जो परागण होती है वो सेल्फ पॉलिनेशन पाया जाता है, ठीक है। हम्म सर हिंदी मीडियम का तैयारी, हाँ बच्चों देखो रोशन यादव, ये बता दूं आपको जो हमारे ये प्लेटफॉर्म पे आपको हिंदी मीडियम का तैयारी होता है यहाँ पे, ठीक है। तो आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है, जो भी चीज़ें हम लोग बताते हैं यहाँ पे रोशन, दोनों ही लैंग्वेज में बताया जाता है, ठीक है। आप देख सकते हो क्लासेस को, ठीक है, प्रीवियस लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं, ठीक है, आप वहाँ से देख सकते हैं। हम्म आशुतोष सिंह पूछ रहे मैथ के स्टूडेंट एग्रीकल्चर अटेम्प्ट कर सकते हैं? जरूर कर सकते हो बच्चा, ठीक है। ICAR के एग्जाम्स हो या BHU एंट्रेंस हो, चाहे यूपी कैडेट हो, मैथ के बच्चे भी एग्रीकल्चर अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर आप बिहार से हो तो बिहार कंबाइंड में जो है आपका इंटर में एग्रीकल्चर होना जरूरी है, अगर आप एग्जाम में इंटर करोगे, मतलब एग्जाम में अगर एग्रीकल्चर अटेम्प्ट करोगे तो। लेकिन बाकी जो एग्जाम्स है यूपी कैडेट, ICAR और BHU एंट्रेंस जो हो रहा है उसमें जो है आप मैथ वाले, बायो वाले बच्चे आराम से एग्रीकल्चर अटेम्प्ट कर सकते हैं, इसमें जो है घबराने की बात नहीं है, ठीक है। हम्म चलिए, तो आशुतोष सिंह आपका भी क्वेश्चन हो गया कि मैथ वाले स्टूडेंट एग्रीकल्चर से तैयारी आराम से कर सकते हैं, ठीक है। हम्म हाँ, वाराणसी से हैं, जरूर कर सकते हो बच्चा आशुतोष, ठीक है, आराम से कर सकते हो आप, मैथ्स के स्टूडेंट एग्रीकल्चर से अटेम्प्ट कर सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है, आप आराम से कर सकते हो। चलिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं इन सोयाबीन ईपीजीएल जर्मिनेशन, यानी कि इसमें क्या होता है, ऊपर भूमिक, ऊपर भूमिक अंकुरण पाया जाता है, ऊपर भूमिक अंकुरण होती है इसमें। इसमें कैसी अंकुरण होती है बच्चों, ऊपर भूमिक अंकुरण। इसमें कैसी अंकुरण होती है, अंकुरण मतलब क्या होता है बच्चा, जर्मिनेशन। तो इसमें जो है कैसी जर्मिनेशन होती है बच्चों, तो ये ऊपर भूमिक अंकुरण जो है इसमें पाया जाता है। तो इसमें जर्मिनेशन का टाइप भी आपको समझ में आ गया, ईपीजीएल जर्मिनेशन होती है, ठीक। उसके बाद बच्चों soybean grow well in warm and moist climate, यानी कि गर्म और नम जलवायु जो है इसके लिए क्या होता है, उपयुक्त होता है, ठीक है। गर्म और नम जलवायु में सोयाबीन का उत्पादन अच्छे से होता है, सोयाबीन का उत्पादन अच्छा होता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको जलवायु के बारे में भी अगर पूछा जाएगा तो वार्म एंड मॉइस्ट क्लाइमेट चाहिए, क्योंकि हमारा कौन सी सीजन की फसल है बच्चों, खरीफ सीजन की फसल है, जून जुलाई में इसकी बुआई करते हो। तो इस तरह से भी आप समझ सकते हो कि इसको कैसे एनवायरनमेंट की जरूरत होगी। अच्छा आशुतोष सिंह आपके स्टूडियो के बगल में, तो जरूर कांटेक्ट कर सकते हो बच्चा, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं आयोडीन नंबर कितना होता है इसमें, 140 होता है। तो ये पॉइंट जो है बस फैक्चुअल पॉइंट है, ठीक है। इसके आयोडीन नंबर कितने होते हैं तो हम्म चलिए आराम से कर सकते हैं आप लोग। चलिए आगे बात करते हैं। अब देखो एक चीज और मैं बता दूं कि जितने भी तेलहन फसल होते हैं, चाहे जितने भी हम लोग एक हिसाब से कह लो जितने भी हमारा लेग्यूमिनेसी फैमिली या फैबेसी कुल के जितने भी पौधे होते हैं, उन सभी में नाइट्रोजन स्थिरीकरण यानी कि नाइट्रोजन फिक्सेशन का कार्य होता है। और वो क्यों होता है, क्योंकि वहां पे जो है नाइट राइजोबियम वगैरह जो उसके रूट नोड्यूल्स में जल जो, जो जड़ के गांठ होते हैं उसमें पाए जाते हैं। तो इसके केस में कौन सा बायो फर्टिलाइजर, कौन सा जैविक उर्वरक का प्रयोग करोगे, तो राइजोबियम जैपोनिकम जो है इसमें प्रयोग किया जाता है। तो सोयाबीन के लिए अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि सोयाबीन में जैविक उर्वरक क्या होता है बच्चों, जैविक उर्वरक कौन सा होता है, तो सोयाबीन में बच्चा जैविक उर्वरक आपका क्या होता है, ये देख लो, सोयाबीन का जैविक उर्वरक होता है राइजोबियम, राइजोबियम ठीक है, उसके बाद जैपोनिकम, राइजोबियम जैपोनिकम जो होता है वो हमारा क्या है, इसका वनस्पतिक नाम है, किसका, जूलॉजिकल नेम है ये। राइजोबियम जैपोनिकम एक जैविक उर्वरक है जो किसके लिए पार्टिकुलरली यूज करते हो। वैसे तो जनरल इन जनरल देखोगे तो राइजोबियम हम लोग तेल दलहन फसल के कुल जो होते हैं उसके हम लोग उस क्रॉप के लिए यूज करते हैं, लेकिन उसका भी राइजोबियम जैपोनिकम स्ट्रेन जो होता है वो मुख्य रूप से सोयाबीन में जैविक उर्वरक का कार्य करता है। ठीक, उसके बाद मॉइस्चर परसेंटेज जो है कटाई के समय नमी, ठीक है, कटाई के समय, कटाई के समय जो है नमी की प्रतिशत कितनी होती है, कटाई के समय नमी कितना होना चाहिए पौधों में, नमी कितना होना चाहिए, तो 16 से बच्चों 17 परसेंट। लेकिन भंडारण के समय जो है आप सभी को मैंने कल बताया था कि जितने भी हमारे तेलहन फसल है उन सभी में भंडारण के समय कितनी होनी चाहिए, 8 से 10 प्रतिशत होना चाहिए, अनाज बाली में 10 से 12 प्रतिशत, इस तरह से आपको ध्यान देना होगा। ठीक है, तो ये हमारा जो भंडारण के समय का नहीं है, ये कटाई के समय नमी की बात हो रही है। ठीक है, जब हम लोग फसल को काटते हैं, जब हम्म हम्म आशुतोष सिंह, हाँ 8 से 10 परसेंट। ठीक है बच्चों, 8 से 10 परसेंट जो होता है वो हम लोग भंडारण के समय पर यूज करते हैं, लेकिन अगर हम पार्टिकुलर इस ऐसे बात करें तो कटाई के समय जो नमी आपका 16 से 17 परसेंट होता है। ठीक है आशुतोष, चलो आगे बात करते हैं बीनी टेस्ट जो होती है। अब देखो बीन्स जैसे हम लोग खाते हैं, मटर बीन्स ये सब जो खाते हो, तो उस तरह का टेस्ट जो आता है सोयाबीन वो किसके कारण से आता है, सल्फर के कारण से आता है। ठीक है, अब चूंकि एक चीज और बता दूं, ये हमारा तेलहन फसल है तो इसमें सल्फर की मात्रा जो हमें ज्यादा देनी भी पड़ती है, क्योंकि सल्फर जो है हमारा तेल निर्माण के लिए लाभदायक होता है। ठीक है, तो इसमें जो बीनी टेस्ट होता है, बीनी स्वाद जो होती है वो स्वाद किसके कारण से आती है, सल्फर के कारण से आती है। तो इसलिए हम लोगों को अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि सल्फर क्यों जरूरी होता है, तो तेल के निर्माण के लिए भी जो है बच्चों सल्फर की आवश्यकता होती है, और इसमें जो बीनी टेस्ट होता है उसके लिए भी जो है आपका यहाँ पे जरूरत होती है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान दीजिए। हाँ Ratna Yadav good evening, good evening. चलो नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इसको अदर नेम क्या क्या होता है, वंडर क्रॉप हो गया, येलो जोएल हो गया, इसे हम लोग पुअर मैंस मीट कहते हैं, यानी कि गरीबों का मांस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों, गरीबों का मांस भी इसको कहा जाता है। ठीक है, गरीबों का मांस भी इसको कहते हैं। ठीक, और इसको हम लोग बोनलेस मीट भी कहते हैं, यानी कि हड्डी रहित मांस भी कहा जाता है। ठीक है, तो पुअर मैंस मीट कह लो या बोनलेस मीट कह लो या येलो जोएल कह लो या वंडर क्रॉप कह लो, इसके काफी उपनाम दिए गए हैं। ठीक है, तो चारों ही उपनाम याद कर लो, क्योंकि कई बार आप अगर आपने अभी तक कोई एग्रीकल्चर का एग्जाम दिया है या फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखोगे ना, तो इन उपनाम से कई बार क्वेश्चन पूछे था कि इनमें से कौन सी फसल को हम लोग गरीबों का मांस कहते हैं, which of the following crop is known as poor man's meat. इसी बार ICAR में पूछा गया था गरीबों का सेब किसको कहते हैं। तो इस तरह से क्वेश्चन जो है उपनाम से कई बार क्वेश्चन पुट ऑन किए गए हैं, तो इसलिए इन दोनों चारों नामों को याद कर लो। इसको वंडर क्रॉप कहते हैं, पीली मोती येलो जोएल कहते हैं, गरीबों का मांस कहते हैं और हड्डी रहित मांस भी बोनलेस मीट भी कहते हैं। तो boneless meat, poor man's meat, yellow jewel और क्या होता है आपका वंडर क्रॉप। तो ये चारों के चारों उपनाम जो है बच्चों अपने दिमाग में सेट कर लो, ठीक है, ताकि कहीं से भी क्वेश्चन आए, कोई भी उपनाम उठाए क्वेश्चन वाला, वहां पे आपको घबराना नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपने चारों चीज़ें पढ़ी है, ठीक है। तो इसलिए आगे देखते हैं अब बच्चों, मध्य प्रदेश को क्या कहा जाता है, सोया स्टेट कहा जाता है। अब देखो किसी भी क्रॉप में किसी भी चीज़ को उस स्टेट का नाम इसलिए दिया जाता है, उस स्टेट का दर्जा इसलिए दिया जाता है क्योंकि सबसे ज़्यादा वहीं पर उत्पादन होती है। तो मध्य प्रदेश में सोयाबीन का सबसे अधिक उत्पादन होने के कारण से जो है बच्चों मध्य प्रदेश को क्या कहा गया है, सोया स्टेट कहा गया, ठीक है। तो इसे सोया स्टेट कहने का रीजन क्या है बच्चा, तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो है आपका क्या होता है बच्चों, सोयाबीन की खेती होती है। तो इसी यही वो रीजन है जिसके कारण से जो है आपको यहाँ पे इसको सोया टेस्ट कहा गया है, ठीक है। हम्म, दृष्टि कुमारी, चलो ओके। तो मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश भी कहा जाता है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश को क्यों सोया स्टेट कहा जाता है, ये रीजन आपको समझ में आ गया, ठीक है। हाँ, गरीबों का सेब अमृत को कहते हैं, आनंद यादव, वेरी गुड बच्चों, ठीक है, अमृत को कहते हैं, सही बात है। यही क्वेश्चन इस बार ICAR 2021 में पूछा गया था, ठीक है। तो जो भी चीजें बता रहा हूं ना, ये सब चीजें हम्म अभी इस पे भी आएंगे बच्चा, ठीक है। उत्पादन और उत्पादकता में जो है, उत्पादन में भी मध्य प्रदेश होता है, प्रोडक्टिविटी में जो है बच्चों कैप्टन बायो, इसके लिए आंध्र प्रदेश होगा, ठीक है। इस पे भी अभी आने वाला हूं मैं, ठीक है। तो इसलिए आप लोग जो है इस पे घबराए ना, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करता हूं मैं सोयाबीन ऑयल जो होता है ये first rank in vegetable oil source, ठीक है। तो सब वनस्पतिक तेलों में जो है सबसे पहला स्थान किसका होता है, सोयाबीन के तेल का होता है, ठीक है। वनस्पतिक वेजिटेबल ऑयल में ये फर्स्ट पहला स्थान पे होता है, ठीक है। तो सोयाबीन का तेल वनस्पति तेल में पहला स्थान पर है, प्रथम स्थान पर है। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं बच्चा कि फर्स्ट नोड्यूल जो होती है, जो पहली गांठ जो, जैसे देखो अगर हम बात करते हैं तेलहन फसल की, चाहे लेगुमिनेसी क्रॉप की, तो लेगुमिनेसी क्रॉप में इस तरह से क्या होता है, यहाँ पे बच्चों गांठ बनती है, ठीक है। इस तरह से जो है यहाँ पे नोड्यूल्स बने रहते हैं और इन नोड्यूल्स का काम क्या होता है, नोड्यूल्स इसको कहते हैं, और इन गांठ का काम होता है नाइट्रोजन का स्थिरीकरण, यानी कि नाइट्रोजन फिक्सेशन। तो इसमें जो पहली गांठ बनती है बच्चों, नोड्यूल्स जो बनती है वो किस बुआई के कितने दिन बाद बनती है बच्चा, 10 दिन बाद, ठीक है। तो बुआई के 10 दिन बाद यानी कि जब हम लोग पौधे बो देते हैं तो उसमें जब जड़ आती है तो उसी समय जो इसमें हमारा नाइट्रोजन का निर्माण हो जाता है 10 दिन बाद बुआई के, ठीक है। तो नोड्यूल्स का गांठ का बनना बनना बुआई के 10 दिन बाद होता है, बुआई के 10 दिन बाद होता है।
तो अब सभी को ये भी क्लियर हो गया कि किस तरह से गांठ बनते हैं और गांठ क्यों बनते हैं बच्चा, नाइट्रोजन का फिक्सेशन के लिए बनते हैं, ठीक है। हम्म, चलिए आगे हम लोग बात करते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, सोयाबीन को देखो, अगर हम लोग बात करें, देखो दो तरह के कंफ्यूजन होते हैं, एक कि हम लोग इसको दलहन और तेलहन दोनों के रूप में यूज करते हैं, लेकिन आमतौर पे इसको क्या यूज कर रहे हो, तेलहन फसल के रूप में, दलहन के रूप में नहीं यूज करते। तो क्यों नहीं यूज करते हैं, क्योंकि इसमें जो है लिपोऑक्सीडेज नामक जो है आपका क्या पाया जाता है, एंजाइम पाया जाता है। तो इसको हम लोग दलहन के रूप में, दलहन के रूप में प्रयोग नहीं होता है। और क्यों नहीं होता है बच्चा, क्योंकि इसमें लिपोऑक्सीडेज पाया जाता है, ठीक है। अब लिपोऑक्सीडेज जो होती है वो उसके प्रेजेंस में पाया जाता है। अब लिपोऑक्सीडेज पाया जाता है, इसी कारण से जो इसको हम लोग यूज नहीं करते हैं बच्चा, ठीक है। तो लिपोऑक्सीडेज के प्रेजेंस के कारण इसको हम लोग तेलहन फसल के रूप में यूज करते हैं, दलहन फसल के रूप में नहीं यूज करते हैं, ठीक। उसके बाद इसके लिए पीएच कितना चाहिए, तो आपका छः से लेकर साढ़े सात पीएच मान जो है इसकी खेती के लिए आवश्यक होती है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान देना कि कितना पीएच मान जो है आपको इस फसल के उत्पादन के लिए आवश्यकता होती है, इस चीज़ को भी नोट कर लीजिए। उसके बाद बच्चा भंडारण के समय, भंडारण के समय नमी कितना होना चाहिए, आठ से दस परसेंट, ठीक है। तो इसको नोट कर लो, भंडारण के समय नमी जो है बच्चा वो कितना होना चाहिए, नमी भंडारण के समय नमी जो होता है वो आपका बच्चा आठ से दस प्रतिशत होना चाहिए, क्योंकि ये हमारा क्या है, तेलहन फसल है। तो नो डाउट तेलहन फसल का एक ही ट्रिक बताया था, उसी से हमारा काम बन जाएगा। चाहे कोई भी तेलहन फसल पूछा जाए उसमें आपका आठ से दस परसेंट ही यूज होता है, ठीक है, मॉइस्चर परसेंटेज। तो इस चीज़ को ध्यान देना। चलिए आगे हम लोग फिर नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा आपका, तो अगला पॉइंट से डिस्कस करते हैं बच्चों, ठीक है। अब देखो इसको, इसमें जो है दो तरह के फैटी एसिड पाए जाते हैं, लिनोलिक और हमारा ओलिक एसिड, ठीक है। तो इसमें जो है दो तरह के फैटी एसिड, वो जो फैटी एसिड मतलब क्या होता है, पॉलीसेकेराइड्स कंपाउंड्स जो होते हैं उन सभी को, तो फैटी एसिड जो आपका कौन कौन सी फैटी एसिड इसमें पाया जाता है, लिनोलिक और ओलिक। तो ये दोनों ही चीजों को ध्यान दीजिएगा कि सोयाबीन की जो ऑयल होती है, चाहे सोयाबीन में कौन सी फैटी एसिड पाया जाता है, तो आपका यहाँ पे दो तरह के फैटी एसिड पाए जाते हैं, linoleic acid and oleic acid, ठीक है। तो ओलिक और लिनोलिक इन दोनों को कंफ्यूजन मत करना। और प्रोटीन कौन सी पाई जाती है, लाइसिन। तो दोनों तीनों में जो है सम, उसको जो है इधर से उधर नहीं करना। लाइसिन हमारा प्रोटीन है और लिनोलिक और हमारा जो ओलिक एसिड है ये हमारा क्या है, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है। तो ये दोनों इसमें पाए जाते हैं। उसके बाद नाइट्रोजन फिक्सेशन यानी कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण जो होती है बच्चों, स्थिरीकरण कितना करता है, तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण जो होता है बच्चों आपका ये 40 केजी प्रति हेक्टर के दर से करता है। क्या करता है बच्चा, 40 केजी प्रति हेक्टर के दर से जो है यहाँ पे हमारा यह नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करता है 40 केजी प्रति हेक्टर के दर से, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान देना। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सीड मल्टीप्लिकेशन रेशियो, सबका मैं बताते आया हूँ, वन is to eight कल बताया था, वन is to sixteen आज बता रहा हूँ, ठीक। उसके बाद फॉर सोयाबीन मिनिमम तापमान कितना चाहिए, पांच डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो न्यूनतम तापमान, न्यूनतम तापमान आपको कितना चाहिए बच्चा, पाँच डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। न्यूनतम तापमान जो होता है पाँच डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए, लेकिन इष्टतम तापमान, इष्टतम तापमान जो होता है तीस डिग्री सेंटीग्रेड और उच्चतम तापमान 40 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो ये दोनों ही चीज़ों को ध्यान देना, न्यूनतम आपका पाँच डिग्री पे भी इसकी खेती हो सकती है और इष्टतम आपका जो इसकी खेती करने के लिए आपको कितना चाहिए तो 40 तक भी चाहिए बच्चों, ठीक है। तो इस तरह से आपको दोनों ही इष्टतम, न्यूनतम और ऑप्टिमम टेम्परेचर भी बता दिया, ठीक है। तो मैक्सिमम टेम्परेचर आपको 40, ऑप्टिमम आपको 30 और जो है न्यूनतम तापमान कितनी चाहिए तो पाँच डिग्री पे भी इसकी खेती की जा सकती है। चलिए नेक्स्ट अगला पॉइंट बात कर लेते हैं अब। नेक्स्ट अगर हम बात करें बच्चा बीज दर की, ठीक है, तो ये भी आपका जो इसका बीज दर होता है वो बड़े दाने वाले होते हैं, तो इसमें भी बीज दर आपका कितना होगा तो आपका ये सत्तर से अस्सी केजी प्रति हेक्टर जो है आपका यहाँ पे बीज दर लगता है, ठीक है। और इसमें दूरी भी बढ़ा के देते हैं, तो इस वजह से जो है, ठीक, इसमें दूरी कितनी होती है पैंतालीस से साठ सेंटीमीटर इंटू पंद्रह से। देखो ये जो दूरी होती है बच्चा वो आपका आर इंटू पी है, ठीक है। जैसे ये मान लो ये आपका इस तरह से आपने एक खेत है, ठीक है, एक हेक्टर भूमि है आपकी, ये एरिया है, ठीक है, जिसमें आपको खेत में लगाना है, मान लो एक हेक्टर एरिया है, ठीक। तो उसमें आप क्या करोगे इस तरह से रो, इसको हम लोग क्या कहते हैं, ये जो दूरी होती है बच्चा इसको हम लोग क्या कहते हैं रो, और यहाँ पे एक पौधा है, यहाँ पे एक पौधा है, तो इसकी जो दूरी होती है बच्चा उसको हम लोग क्या कहते हैं पी, और ये जो आर इंटू पी है उसी का वैल्यू यहाँ पे दिया गया है पैंतालीस से साठ सेंटीमीटर इंटू आपका पंद्रह से बीस सेंटीमीटर, ठीक है। तो पंद्रह से बीस और पैंतालीस से साठ जो है आपके क्या है आर इंटू पी का डिस्टेंस है। तो इस तरह से जो है बच्चा आप आराम से इजीली जो है आप निकाल के आ सकते हो, इसमें पौधों की संख्या भी आप निकाल सकते हैं इस रेंज को देखकर, ठीक है। तो इस तरह से आपको अगर पौधों की संख्या पूछा जाएगा तो इसमें से आप जो है ये रेंज को लेकर और एरिया से डिवाइड करोगे तो आराम से कर लोगे। लेकिन इस चीज़ में ध्यान देना है यूनिट दोनों का बराबर होना चाहिए। और इस तरह के न्यूमेरिकल्स पे भी हम लोग क्लासेस अलग से लेंगे, सेपरेट क्लासेस, जिसमें प्लांट पॉपुलेशन से based, fertiliser calculation, seed rate calculation, इन सभी पे जो है न्यूमेरिकल्स भी बताऊंगा, ठीक है। क्योंकि कई बार क्या होता है सरल क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल्स के रूप में भी पूछ दिए जाते हैं, जिसमें कैलकुलेशन इजी होगा लेकिन आपको बस फार्मूला और ट्रिक्स की जानकारी होनी चाहिए। तो इस पे भी हम लोग बातें करेंगे बच्चों, ठीक है, अपकमिंग क्लासेस में हम लोग बात करते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं अब इसमें जो इसकी बुआई का समय होता है। मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था बच्चों कि ये हमारा क्या है, खरीफ सीजन का फसल है, यानी कि इसका जो बुआई होती है बच्चों वो पंद्रह जून से लेकर जो है आपका पंद्रह जुलाई तक होता है, ठीक है। तो इसलिए इसको हम लोग हिंदी में अगर देखोगे तो जून के दूसरे तीसरे हफ्ते से लेकर और जुलाई के दूसरे हफ्ते तक, यानी कि फर्स्ट फोर्टनाइट, यानी कि तीसरी हफ्ते जून से लेकर पहला पखवाड़ा जुलाई का। तो इसको अगर सिंपल डेट वाइज देखो पंद्रह जून से जुलाई, क्योंकि जून से जुलाई में ही इसकी बुआई करोगे, क्योंकि ये हमारा किस तरह का पौधा है बच्चा, ये हमारा जो है पौधा हमारा ये मुख्य रूप से खरीफ सीजन का है, तो खरीफ सीजन में ही बुआई करोगे। खरीफ सीजन के फसल कब लगाते हैं, जून जुलाई में लगाते हैं, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका हम्म एमर्स गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बच्चा। चलिए तो इस तरह से आपको ध्यान देना है। चलिए आगे हम लोग फिर बात करते हैं, इसमें जो नेक्स्ट पॉइंट बात करोगे बच्चों, बुआई की गहराई की अगर बात करेंगे, ठीक है, स्पेसिंग यानी कि दूरी आपको बता दिया मैंने, ठीक है, बुआई का समय भी बता दिया, ठीक, बुआई का समय क्या होता है ये भी पता चल गया आपको। अब हम लोग बात करते हैं बच्चों बुआई की गहराई की बात, ठीक है, बुआई की गहराई क्या होगी। अब बुआई की गहराई जो होती है बच्चों आपका क्या होता है, तीन सेंटीमीटर इसमें बुआई की गहराई दी जाती है, क्योंकि इसमें जो है आपका कैसा जर्मिनेशन होता है, एपीजीएल जर्मिनेशन होता है। इसकी बुआई की गहराई जो है कितनी होनी चाहिए, तीन सेंटीमीटर जो इसमें बुआई की गहराई होती है। चलिए नेक्स्ट अब हम लोग बातें करते हैं बच्चों, इसमें देखो खरपतवार की अगर बात करोगे तो खरपतवार सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझो। ये हमारी कौन सी सीजन की खरपतवार है, कौन सी सीजन की फसल है, खरीफ सीजन की फसल है। तो इसमें जो भी खरपतवार लगेंगे बेटा वो कौन सी सीजन की खरपतवार लगेंगे, जो हमारे खरीफ सीजन में पाए जाते हैं। चूंकि रबी सीजन वाले खरपतवार तो इसमें लगेंगे नहीं, तो खरीफ सीजन में कौन कौन सा खरपतवार पाया जाता है, Echinochloa colona, Cyperus rotundus, Sorghum halepense and Trianthema. तो ये सब हमारे क्या है, आम रूप से पाए जाने वाले खरपतवार है, ठीक है। साइप्रस रोटंडस इसको हम लोग क्या कहते हैं, जॉनसन ग्रास भी कहते हैं, ठीक है। इस तरह से उसके बाद हम लोग अगर बात करेंगे सॉर्गम हेलेपेंस, ज्वार जो जंगली ज्वार होते हैं उस सब की बातें हो रही है। ट्राइएंथेमा इकोनोक्लोआ कोलोनम जो है जंगली धान, तो ये सब जो होते हैं बच्चों मुख्य रूप से जो हमारा सॉर्गम के खेतों में पाए जाने वाले मुख्य खरपतवार है, ठीक। अब देखो खरपतवार जहां पर है वहां पर खरपतवार नाशी भी प्रयोग करोगे, क्योंकि हर्बिसाइड के बिना खरपतवार का नियंत्रण करना पॉसिबल नहीं होता है। तो अब कौन कौन से खरपतवार नाशी आप यूज करोगे, तो देखो खरपतवार नाशी मैंने तीन अलग अलग चरण बताया था, ठीक है, पीपीआई, प्री इमरजेंस और पोस्ट इमरजेंस, यानी कि बुआई से पहले, बुआई के बाद और पौधे खरपतवार सब आने के बाद। तो तीन अलग अलग चरण थे। तो बुआई से पहले आप किसकी यूज करोगे बच्चा, फ्लूक्लोरेलिन की यूज करोगे, और इसका व्यापारिक नाम जो होता है बच्चा वो बेसालिन होता है, ठीक है। इस वीड मैनेजमेंट में और भी चीज़ें आपको डिटेल में बताऊंगा कि कौन कौन से खरपतवार के व्यापारिक नाम क्या होते हैं, सारी चीज़ें बताई जाएगी, ठीक है। अभी जिससे क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको मैं यहाँ पे जो है आपका रिमाइंड करवा दे रहा हूँ, ठीक है। तो एप्लीकेशन ऑफ पीपीआई को कितने दर पे, एक केजी प्रति हेक्टेयर के दर पे आप अगर फ्लूक्लोरेलिन का यूज करोगे तो पीपीआई एप्लीकेशन आपका हो जाएगा। लेकिन अगर मान लो बुआई से पहले आपने पीपीआई यूज किया और नियंत्रण नहीं हुआ, और अगर पौधे के बुआई के बाद प्रयोग करना पड़ा तो आप क्या यूज करोगे, एलाक्लोर और मेट्रीबुजिन। और एक चीज़ और बता दूं बच्चा, ये 2019 या 20 में पूछा गया क्वेश्चन है कि कौन सा खरपतवार नाशी आम रूप से सोयाबीन में यूज होता है, तो इसमें हमारे यही दोनों यूज होते हैं आम रूप से, ठीक है। ज़्यादा मैक्सिमम यूज होने वाले एलाक्लोर और मेट्रीबुजिन है। तो इन्हीं को जो है हम लोग क्या नाम से भी जानते हैं बच्चा, सोयाबीन हर्बिसाइड के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। क्या नाम से जाना जाता है बच्चा, सोयाबीन हर्बिसाइड के नाम से भी इन्हें जाना जाता है, ठीक है, यानी कि सोयाबीन का सागनाशी।
सोयाबीन का जो है ये हमारा क्या है, खरपतवार नाशी है, ठीक। तो सोयाबीन का खरपतवार नाशी किसको कहते हैं बच्चा, तो ये आप मेट्रीबुजिन और एलाक्लोर को कहते हो। तो इस चीज़ को भी नोट कर लो कहीं, ठीक है, कि कौन सा हर्बिसाइड को हम लोग सोयाबीन हर्बिसाइड कहते हैं और कितना दर, एक से डेढ़ के जी प्रति हेक्टर, ठीक है। दर इसलिए बता दे रहा हूँ, कई कबार जो है आपको एम एस द फॉलोइंग में हो सकता है आपको जो इससे भी क्वेश्चन पुट ऑन कर दिया जाए, ठीक है। हम्म, चलिए आगे हम लोग बातें करते हैं फिर, किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकते हो बच्चा, ठीक है। हम्म, चलिए चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो उसके बाद बच्चों ये एलाक्लोर जो होता है ना, इसका व्यापारिक नाम लासो होता है, ठीक है। तो ये भी आपके लिए ध्यान देने वाली बातें हैं, क्योंकि पूछा गया था कि which of the following trade name of Lasso, alachlor का ट्रेड नेम क्या होता है, तो लासो होता है। फ्लूक्लोरिन का बता दिया, वेसेलिन होता है, ठीक है। और पोस्ट इमरजेंसी यानी कि पौधे में खरपतवार आने के बाद आप इमेजेथाफायर का यूज करोगे। कल भी बताया था कि मूंगफली में भी हमारा कौन सा पोस्ट इमरजेंसी हर्बिसाइड यूज हो रहा था, इमेजेथापायर ही यूज हो रहा था, ठीक है। हम्म, रत्ना यादव नो डाउट, चलो ठीक है बच्चा। कोमल कश्यप BA 2022 का बैच कब से शुरू होगा? बच्चों BA के लिए भी जो 2022 के लिए जो आप लोगों की बैच जो है शुरू हो चुकी है, ठीक है। क्लासेस चल रही हैं, रीजनिंग की क्लासेस चल रही हैं, बेसिक मैथ की क्लासेस चल रही हैं, बाकी सब्जेक्ट्स की क्लासेस भी जो है जल्दी ही बताया जाएगा, ठीक है। हम्म, चलिए रत्ना यादव नो डाउट। चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं, फिर नेक्स्ट पॉइंट को डिस्कस करते हैं, ठीक है। पोस्ट इमरजेंस क्या हो जाएगा आपका, इमेजेथाफायर, और ये पोस्ट इमरजेंसी हर्बिसाइड है। तो कभी मान लो पूछ दिया कि इनमें से कौन सा हमारा पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड है, फ्लूक्लोरिन, एलाक्लोर, मेट्रीबुजिन और इमेजेथाफायर, तो ऐसे बता दोगे आप कि इमेजेथाफायर क्या है हमारा पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड है, और एलाक्लोर और मेट्रीबुजिन क्या है, प्री इमरजेंस है, यानी कि इसको बुआई से बाद यूज किया जाता है लेकिन पौधे उगने से पहले। और पीपीआई क्या होता है आपका, ये पौधा उगने के से बुआई से पहले ही यूज किया जाता है पीपीआई, ठीक है। तो टाइम ऑफ एप्लीकेशन, सम, जो आवेदन का जो समय होता है उसके हिसाब से जो है किया जाता है, ठीक है। <clears throat> चलो अब आगे बात करते हैं, चलिए देखते हैं, कोई डाउट नहीं है बच्चों, तो आगे हम लोग अब सोयाबीन की जो है नेक्स्ट पॉइंट्स भी डिस्कस करते हैं, ठीक है। चलिए ओके, अब देखो बच्चों यहाँ पे जो आप लोगों की डाउट थी उसको दूर कर देता हूँ। क्षेत्रफल के हिसाब से जो है बच्चा आपका क्षेत्रफल के हिसाब से जो आपका सबसे ज़्यादा खेती जो है कहाँ पर होती है, मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो क्षेत्रफल के हिसाब से कहाँ होती है बच्चा, मध्य प्रदेश में, ठीक है। उसके बाद दूसरा आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि उत्पादन के हिसाब से, ठीक है, तो उत्पादन के हिसाब से भी बेटा क्या होगा, मध्य प्रदेश में ही होगा, ठीक है। तो मध्य प्रदेश जो है आपका उत्पादन के हिसाब से भी होगा और आपका जो है ये हमारा क्षेत्रफल के हिसाब से भी होगा। लेकिन यहाँ पे बच्चों देख लो गेम हो गया, यहाँ पे उत्पादकता के हिसाब से अगर बात करोगे तो उत्पादकता के हिसाब से आंध्र प्रदेश में होता है, ठीक है, आंध्र प्रदेश। अब इसको कोई अरुणाचल प्रदेश मत पढ़ना बच्चों, ठीक है, आंध्र प्रदेश में होता है, ठीक है। चलिए उसके बाद यहाँ पे इसकी वेराइटीज यानी कि किस्म की बात करोगे तो ये हमारा देखो किस्म जो होते हैं ना बच्चों, ये दो तरह के किस्म हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, जो यूएसए के ओरिजिन के हैं और जो हमारा भारतीय मूल का है, ठीक है। तो जो अमेरिकन ओरिजिन के किस्म है, हम्म, हाँ चलिए ओके, ठीक है। अब वेराइटीज़ में बच्चों किस्म में जो है दो तरह के किस्म हम लोग मुख्य रूप से पढ़ते हैं। एक होता है हमारा जो अमेरिकन ओरिजिन का, तो यूएसए मतलब अमेरिका ओरिजिन का कौन कौन से है, तो देखो जो भी नाम तुमको लगे ना कि थोड़ा विदेशी नाम है उसको ध्यान दे दो कि ये हमारा क्या है, विदेशी वेराइटीज़ है। जैसे कि ब्रैग, ब्रैग ली, केंट, क्लार्क, ये सब क्या है, जैसे ब्रेटली हमारे विदेशी क्रिकेटर थे, क्लार्क, माइकल क्लार्क, इस तरह से देख सकते हो, केंट, ये सब जो हमारे हैं विदेशी नाम, जितने भी फॉरेनर्स नेम दिख रहे हैं ना सारे के सारे क्या हैं, अमेरिकन ओरिजिन के हैं। ब्रैग ली, केंट, क्लार्क और ब्लैक हार्ट, ठीक है। तो इसको जो है इस तरह से याद कर लोगे तो आपको याद हो जाएगा, ब्रैग ली, केंट, क्लार्क और ब्लैक हार्ट, ये पांचों जो किस्म बता रहा हूं ये सारे के सारे हमारे अमेरिकन ओरिजिन यानी कि अमेरिका से आए हुए किस्म है। उसके बाद अब बात कर लेते हैं हम लोग इंडियन, तो देखो कितना प्यारा नाम है, शिलाजीत, अलंकार, अंकुर, पंजाब और मोनेटो, ये सब के सब क्या है हमारे फैमिलियर नाम दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे, भारतीय मूल के होंगे। शिलाजीत, अलंकार, अंकुर, पंजाब वन और मोनेटो, तो ये सब जो हमारे भारतीय मूल के हैं। और ये जो बाकी ब्रैगली, केंट, क्लार्क और जो था यहाँ पे ब्लैक हार्ट, ये सारे के सारे हमारे क्या हैं, अमेरिकन ओरिजिन की वेराइटीज है। तो वेराइटीज को जो है, वेराइटीज से काफ़ी क्वेश्चंस भी आते हैं और बच्चों के कंफ्यूजन भी रहता है, ठीक है। तो जो वेराइटीज यहाँ बता रहा हूँ और उसके बाद जैसे एग्जाम से पूर्व जो करेंटली रिसर्च स्टेशन से जो भी वेराइटीज रिलीज होंगे उस पर भी मैं बातें करूंगा, ठीक है। तो इस तरह से इन्हीं वेराइटीज को अगर आप कवर कर लोगे बच्चा तो वेराइटीज से कहीं आप चूकोगे नहीं और कोई भी दिक्कतें भी नहीं आएगी, ठीक है। तो इसलिए कॉमन और एक और चीज़, जितने भी प्रीवियस ईयर के रहते हैं ना उस सारे वेराइटीज को भी ध्यान दे दो, ठीक है, तो कोई डाउट नहीं होगा। चलिए तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों को, तो आगे बढ़ते हैं अब। चलिए बच्चा, अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इसमें बीज उपचार की, ठीक है, यानी कि बीज उपचार कैसे करते हो। अब देखो बच्चा, बीज उपचार क्यों किया जाता है इसको तो आपको बताया था मैंने। बीज उपचार इसलिए करते हैं बेटा क्योंकि अगर आपका बीज बुआई से पहले अगर उसमें कोई भी फंगस लगा है, कोई कवक लगा है, बैक्टीरिया लगा है, फंगस लगा है, किसी तरह के उसमें रोगाणुओं का अंश बचा है, तो वो क्या करेगा, आपका आने वाला पौधे को क्या करेगा, नष्ट करेगा, अंकुरण क्षमता को घटाएगा। और जब अंकुरण ही नहीं हो पाएगा तो क्या करोगे, पौधे आपके हेल्दी नहीं आएंगे, और नहीं आएंगे तो आपका उत्पादन घट जाएगा। इसीलिए बीज उपचार बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन बीज उपचार के लिए देखो बच्चों, यहाँ पे कार्बेंडाजिम और थिराम ना, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया कि आमतौर पे बीज उपचार के लिए किस चीज के प्रयोग करते हैं, तो कार्बेंडाजिम और थिराम जैसे रसायन जो होते हैं उनका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो बीज उपचार के लिए कार्बेंडाजिम और थिराम का प्रयोग करते हैं, कब, बुआई से पहले, ठीक है। तो बीज उपचार के लिए कार्बेंडाजिम और थिराम का प्रयोग करते हैं, ठीक है, कार्बेंडाजिम और थिराम का प्रयोग करते हैं।
तो इस चीज़ को नोट कर लीजिए, ठीक है। अब कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे बात करते हैं कि इसमें बीज उपचार कैसे करते हो। और एक चीज़ और, मैंने राइजोबियम जैपोनिकम का नाम कुछ देर पहले मैंने जिक्र किया था, तो इसको हम लोग बुआई से पहले ना राइजोबियम कल्चर से भी ट्रीट कर देते हैं। किस तरह से करते हैं पूरी डिटेल हमें जाने की जरूरत नहीं है। तीन पैकेट हम लोग सिंपल फोस्फोबैक्टीरिया, जिसको पीएसबी भी कहते हैं, फॉस्फोरस सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया, इन सबको यूज करके फास्फोरस का स्थिरीकरण के लिए और ये जो हमारा राइजोबियम नाइट्रोजन के लिए, तो इस तरह से जैविक उर्वरकों का प्रयोग करके भी आप बीज उपचारित कर सकते हो। जब बीज बुआई से पहले ही अगर आप उपचारित कर दोगे तो इसमें क्या हो जाएगा, और भी इजी हो जाएगा आपके लिए। तो कौन सा बीज उपचारक यूज करोगे, राइजोबियम। राइजोबियम में भी कौन सी स्ट्रेन, तो राइजोबियम जैपोनिकम यूज करेंगे, ठीक है बच्चा। तो इस चीज को ध्यान दे दीजिए। नेक्स्ट जो है इसकी जल मांग अगर बात करेंगे तो जल मांग इसमें कितनी चाहिए, तो आपका 450 से 700 एम एम जो है इसमें जल की आवश्यकता होती है। और इसमें अगर बात करोगे कि इसके लिए सिंचाई के महत्वपूर्ण चरण क्या होंगे, तो फली निर्माण का अवस्था और पुष्पन से पूर्व, ठीक है, पुष्पन से पूर्व यानी कि प्री फ्लावरिंग और पॉट डेवलपमेंट क्या हो जाएंगे, इसके क्रिटिकल स्टेज ऑफ इरिगेशन हो जाएंगे। उसके बाद देखो एलाक्लोर और पेंडीमेंथिलिन, ये सारी चीजें आप यूज कर सकते हो किस चीज के लिए, खरपतवार नियंत्रण के लिए। लेकिन मुख्य रूप से क्या यूज करोगे बच्चा, तो एलाक्लोर यूज करोगे, इसमें कोई भी डाउट नहीं रखना है मन में, ठीक है। और हर्बिसाइड की स्प्रे अगर नहीं दिए आपने तो दो बार आपने हाथ से अगर 20 दिन पे और 35 दिन पे अगर आपने हाथ से निराई कर दिया, उसमें से खरपतवार निकाल दिया, तब भी आपके खरपतवार क्या होंगे, नियंत्रित हो जाएंगे। इसमें उसके बाद स्पेसिंग से रिलेटेड आपका था यहाँ पे तो थर्टी और पाँच सेंटीमीटर भी कर सकते हो, और उससे पहले जो मैंने आपको बताया पैंतालीस से साठ, तो ये भी आपका जो है स्पेसिंग हो सकती है, ठीक है। उसके बाद जो है बच्चों यहाँ पे देख लो रोग से रिलेटेड, देखो रोग और कीटाणु ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है। हाँ, कैप्टन का भी प्रयोग कर सकते हो, लेकिन ज़्यादातर जो होता है बच्चों अनुराग आनंद, ठीक है, ज़्यादातर हम लोग थिराम और कार्बेंडाजिम का प्रयोग ज़्यादातर कॉमनली करते हैं। अन्य फसलों में भी आप देखोगे जैसे जैसे पढ़ोगे तो उसमें कैप्टन की जगह कार्बेंडाजिम और थिराम का प्रयोग करते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं अल्टरनेरिया लीफ ब्लाइट, ये एक रोग की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब सोयाबीन में लगने वाली रोग की अगर बात करोगे तो अल्टरनेरिया लीफ ब्लाइट देखो लक्षण कैसा होता है, इस तरह के आपको स्पॉट देखने को मिलेंगे, धब्बे रहते हैं, ठीक है, पत्तियों पे धब्बे लगे रहते हैं। अब ये किसके कारण से होता है, तो अल्टरनेरिया के कारण से होता है। नेक्स्ट जो एंथ्रेक्नोज जो है, देखो किस तरह से यहाँ पे आपको ब्राउन स्पॉट्स देखने को मिलेंगे, तो ये किसके कारण से होता है, कोलेटोट्राइकम के कारण से होता है। नेक्स्ट आपका बैक्टीरियल ब्लाइट, इसको कैसे पहचानोगे, जेंथोमोनस के कारण से। देखो ये सब जो लक्षण मैं बता रहा हूं ना, इन सभी पॉइंट्स को देखते रहो। कभी भी अगर आपके गांव घर में अगर सोयाबीन की खेती होती है और आपने अगर खेत पे लगाया है तो आप इन लक्षणों से भी आप पहचान कर सकते हो खुद से, ठीक है। अलग से जो है किसी एग्रीकल्चर एक्सपर्ट को बुलाने की भी जरूरत नहीं है, आप इन लक्षणों से जो है आप बेहतर तरीके से आप बता सकते हो कि कौन सा रोग जो है आपके पौधे में लगा है। उसके बाद जो आप उस हिसाब से आप उसके नियंत्रण कर सकते हैं। तो इसलिए आपको सारे डायग्राम्स बता दिए गए हैं कौन कौन से रोग के लक्षण क्या क्या होते हैं। अल्टरनेरिया का देख रहे हो, एंथ्रेक्नोज का देख रहे हो, बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट का देख रहे हैं, ठीक है। तो इसी तरह से यही सब लक्षण होते हैं, इसी तरह से आपको आइडेंटिफाई करना है अपने क्रॉप में लगने वाले डिजीज और उसके रोगाणुओं के बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट उसके पॉजिटिव एजेंट यानी कि रोगाणु होते हैं, ठीक है। रोगाणु से रिलेटेड ज़्यादा चीज़ें क्वेश्चन पूछी जाती है कि कोलेटोट्राइकम से क्या होता है, एंथ्रेक्नोज किसके कारण होता है, बैक्टीरियल ब्लाइट किसके कारण होता है, अल्टरनेरिया ब्लाइट किसके कारण होता है। तो इन चीज़ों को बच्चों बेसिकली ध्यान दो, ठीक है। उसके बाद चारकोल रॉट, आप देख सकते हो चारकोल रॉट मतलब किस तरह से आपकी जो ये जो प्लांट होती है वो इस तरह से सड़ जाता है, और किसके कारण से होता है चारकोल रॉट, मैक्रोफोमिना फेसियोली नामक कवक, ठीक है। तो इस तरह से आपको नाम भी आपको इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार क्या होता है मैच the column में ना इस तरह से आपको पूछा जाता है। यहाँ पे आपके डिजीज दे देंगे और यहाँ पे जो है आपका क्या दे देगा, पैथोजन दे देगा, और डिजीज और पैथोजन में जो है आपको क्या करना पड़ेगा, मैच the following करके क्वेश्चंस पूछ दिए जाते हैं। तो इन्हीं लिए आपको इंपॉर्टेंट है कि सारे जो आपका डिजीज का जो नाम यहाँ पे बताया जा रहा है, उसके रोगाणु बताए जा रहे हैं, उन सभी को जो है विशेष रूप से आप ध्यान दीजिए ताकि आपके इस तरह के क्वेश्चंस में कभी मिस्टेक ना हो। सर्कोस्पोरा लीफ ब्लाइट जो होता है वो सर्कोस्पोरा स्पेसीज के कारण से होता है। यहाँ पे आप लक्षण भी देख सकते हो किस तरह से यहाँ पे सड़न होती है। उसके बाद सोयाबीन मोजाइक, मोजाइक जो है कहीं भी दिखे ना बच्चा तो मोजाइक हमारा क्या होता है, वायरल होता है, चाहे वो सोयाबीन मोजाइक हो या येलो मोजाइक हो, ये दोनों के दोनों जो होते हैं वो हमारे क्या है, विषाणु। वायरल मतलब क्या होता है, विषाणु से लगने वाला रोग, ठीक है, विषाणु। तो ये जो होते हैं बच्चों ये विषाणु जनित रोग है, ठीक है। कौन सी, सोयाबीन मोजाइक और येलो मोजाइक। लक्षण आप देख सकते हो येलो मोजाइक का इस तरह से होता है और सोयाबीन मोजाइक की जो है आपकी ग्रीनीनेस जो होती है वो अलग टाइप के उस पर जो है धारीदार पैटर्न बन जाती है उसके पत्तियों पे। तो इससे आप बता सकते हो कि ये जो दो, दोनों हैं हमारे क्या है, वायरल इन्फेक्शन यानी कि जो हमारा विषाणु से लगने वाला रोग है। तो इस तरह से बेसिकली मैंने आपको जो जो बताया है ना उसमें बस पॉजिटिव एजेंट जो कारक है ना उसको बस ध्यान दो। अभी आपको जो है पूरी उसके लक्षण, डिजीज साइकिल ये सब देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सब आप जब BSc Ag करोगे तो उस समय आपको अलग से पढ़ाया जाएगा कि सर्कोस्पोरा लीफ ब्लाइट का पूरी डिजीज साइकिल बनाइए, रोग चक्र पूरा बनाइए, उसमें रोकथाम के लिए क्या करना है। तो ये सारी चीज़ें अभी ध्यान देने की जरूरत नहीं है। फिलहाल के लिए आप कौन सी पॉजिटिव एजेंट है, किसके कारण से होता है, किस फसल में क्या बीमारी लगती है, तो इस तरह से बस आपको ध्यान देना है, ठीक है। हम्म। नेक्स्ट बच्चों बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या दिया हुआ है यहाँ पे कि इसमें लगने वाले कीट के बारे में, ठीक है। ये सारे के सारे जो है बच्चों क्या है, ये पेस्ट के बारे में बात कर रहे हैं। पेस्ट मतलब होता है बच्चा कीट, कौन कौन सा लगता है। तो इसमें लगने वाले कीट क्या क्या है, बिहार हेरी कैटरपिलर, ये कौन सा है, स्फाइलोसोमा ओब्लिका। उसका सोयाबीन एफिड, एफिड मतलब होता है माहो, तो इसका क्या है, एफिस स्पेसिस। उसका थ्रिप्स जो होते हैं उसका थ्रिप्स टबाकी, और व्हाइट फ्लाई यानी कि सफेद मक्खी जो होता है बच्चों, ये सफेद मक्खी जो है आपका क्या है, सफेद मक्खी आपकी बेमेसिया टबाकी। तो इस तरह से बच्चों इसमें लगने वाले जो है, हम्म सर जी केमिस्ट्री की क्लासेस क्यों नहीं हो रहा है, है? कुछ कारणों बस जो है केमिस्ट्री क्लासेस नहीं हो रही है, फिर नेक्स्ट वीक से आपकी केमिस्ट्री क्लासेस जो है जैसे हमारा टाइम टेबल था उसी रूप से जो है सुचारू हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए घबराना नहीं है, केमिस्ट्री क्लासेस भी चलेंगी, ठीक है। आज जो है आपकी एग्रीकल्चर और रीजनिंग की क्लासेस चलेगी बच्चा, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों हमने आपको सारा चीज़ें, जैसे रोग कौन कौन से लगते हैं, डिजीज कौन कौन सी लगती है, उसके बाद कौन कौन से पेस्ट कीट लगते हैं, तो ये सारी चीज़ें बच्चों आपको सोयाबीन का वनस्पतिक नाम से लेकर उसमें लगने वाले रोग और उसमें लगने वाले कीट, सारी चीज़ों के बारे में जो है डिस्कस करा दिया गया है बच्चों, ठीक है। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट हमारे ऑयल सीड क्रॉप थे। अब नेक्स्ट जो अगला लेक्चर होगा बच्चों, उसमें हम लोग तीसरा महत्वपूर्ण तेलहन फसल के बारे में बात करूंगा, जो राजस्थान का मुख्य तेलहन फसल के नाम से जाना जाता है। I hope आप सभी ने समझ गया होगा कि किसके बारे में बात कर रहा हूं मैं। हाँ बच्चों, सही बात समझ रहे हो, ये हम लोग बात कर रहे हैं सरसों के बारे में, ठीक है। तो नेक्स्ट जो क्लास होगी बच्चों, उसमें हम लोग मस्टर्ड के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो दो तेलहन फसल के बारे में आप सभी को बता दिया मैंने क्लियर करके, ग्राउंडनट मूंगफली के बारे में बताया और सोयाबीन के बारे में बताया। फिर हम लोग अब बात करेंगे मस्टर्ड यानी कि सरसों के बारे में। और फिर जो होगा बच्चों नेक्स्ट सेशन, फिर उसमें हम लोग फिर से एमसीक्यूज लेकर आएंगे, जिसमें तीन तेलहन फसल जो आपको बताया है वो तीनों तेलहन फसल को आप रिवाइज कर लीजिएगा, फिर आपको टाइम मिलेगा, उसके बाद उस समय रिवाइज करके फिर हम लोग जो है तीनों तेलहन फसल पे बेस्ड एमसीक्यूज लेकर आएंगे, ठीक है। तो अगला जो लेक्चर, जो अगला लेक्चर होगा बच्चों, उसमें हम लोग सरसों के बारे में डिस्कस करेंगे बच्चों, ठीक है। हाँ, सरसों के बारे में डिस्कस करेंगे आनंद, ठीक है। तो अगली क्लास में हम लोग फिर मिलते हैं, आज के लिए इतना ही रखते हैं बच्चों। Good night, take care.